Hi Saurya here. तो बगल में आप मेरे Metro Station देख सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में हम देखेंगे कि ऐसा apartment जिसका floor, layout, size वो तो जबरदस्त होने ही वाला है, साथ में उसकी connectivity और location और ऊपर से उसको unbeatable price, वो अपने इस 2BHK plus study apartment को बिल्कुल जबरदस्त बना देता है, एकदम unbeatable एंड unmatchable. तो सबसे पहले location से स्टार्ट करते हैं। सामने जो Metro Station देख रहे हैं ये हमारा एक्वा लाइन का Sector-76 का Metro Station हो जाता है। तो सबसे पहले चलते हैं अपने Metro Station पर, फिर वहां से मैं आपको दिखाता हूँ। ऑल राइट, तो करेंटली हम अपने Sector-76 के Metro Station पे आ चुके हैं। Location आप समझ ही होंगे, मोस्ट डिमांडिंग central Noida हो जाता है। तो सामने आपको एक society दिख रही होगी, सामने वाली वो society हो जाती है हमारी अम्रपाली सिलिकॉन सिटी, और इस साइड आ जाती है हमारी 3 sided open society Amrapali princely estate. और यही आज की हमारी apartment की society होने वाली है। Society से बाहर निकलते ही 2 मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पे हमारा ऑपरेशनल Metro Station आ जाता है Sector-76 का, बस 2 मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पे। तो फटाफट society के पास चलते हैं। तो करेंटली हम society के गेट नंबर 1 के सामने खड़े हैं। Society अपनी 3 साइडेड ओपन हो जाती है। इस साइड इनका फुली ऑपरेशनल मार्केट आ जाता है जिसमें आपकी डेली नीड्स फुलफिल हो जाएंगी। अपनी 80% society ready to move in हो जाती है जिसमें ऑलमोस्ट ऑक्यूपेंसी फुल है। ऑल राइट, तो ये हमारी society की मार्केट हो जाती है। सामने का इसका व्यू दिखा देता हूँ। सामने ये वाइड रोड आ जाता है, स्ट्रेट चलेंगे तो 2 मिनट की डिस्टेंस पे हमारा Sector-76 का Metro Station आ जाता है। तो connectivity location काफी प्राइम हो जाती है। सामने आप mahagun mezzaria society देख सकते हैं। ऑल राइट, तो फटाफट चलते हैं अपने society के अंदर। Let's check it out. All right, हम अपने society के अंदर आ चुके हैं। अपने apartment की डिटेल्स की बात करेंगे जो कि एकदम जबरदस्त होने वाला है, काफी बढ़िया रेट पे और काफी ज्यादा एडवांटेज के साथ। लेकिन उससे पहले society की भी डिटेल्स की कुछ बात कर लेते हैं, क्योंकि apartment लेने से पहले ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अपनी society 75% ओपन society हो जाती है lush ग्रीन कवर के साथ, और वो भी नेचुरल। सामने आप छोटा सा प्यारा सा टेम्पल देख सकते हैं society के अंदर। ऑल राइट, अपने society के एरिया की बात करें, अपना society 16 एकड़ का हो जाता है जिसमें आपको 1 BHK, 2 BHK, 2 plus study, 3 BHK, 3 plus study के apartment मिल जाते हैं। टोटल नंबर ऑफ टावर 17 हो जाता है। टोटल नंबर ऑफ apartment 1919 हो जाता है। और अपनी society के अंदर जबरदस्त एमिनिटीज देखने को मिल जाता है। सामने fully operational massive club house देख सकते हैं। और अगर इस society में आपको apartment चाहिए तो currently average market price 5500 plus square feet हो जाता है। 34 लाख से 85 लाख तक के apartment मिल जाते हैं। ऑल राइट, तो करेंटली हम अपने apartment के टावर के सामने आ चुके हैं। टावर फुली ऑक्यूपाइड है। फटाफट अपने टावर के अंदर चलते हैं। सो ये हमारे apartment के टावर की लॉबी हो जाती है। Society में टावर में 24/7 3 टायर सिक्योरिटी देखने को मिल जाती है। और हाँ, अपने इस टावर की रजिस्ट्री ओपन है और टावर फुली ऑक्यूपाइड है। तो सामने अपने टावर का लॉबी, फिलहाल हम लॉबी से अंदर आ चुके हैं। अच्छा, तो फटाफट एक बार आपको floor की कॉन्फ़िगरेशन दिखा देता हूँ। अपने floor के 2 विंग हो जाते हैं, एक विंग में इस साइड 2 apartment हो जाता है। आगे चलते हैं, नंबर ऑफ लिफ्ट देख लेते हैं। अच्छा, तो एक लिफ्ट हमारा ये हो जाता है, एक लिफ्ट वो हो जाता है और तीसरा लिफ्ट ये हो जाता है। फिलहाल तीसरा लिफ्ट लगा ही नहीं है, तो अपना 2 लिफ्ट फुली ऑपरेशनल हो जाता है। ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं। ये हमारे apartment का दूसरा विंग हो जाता है, 2 apartment इस साइड हो जाता है हमारा, मतलब बस 2 apartment इस साइड, 2 उस साइड, 4 apartment हो जाता है और 2 लिफ्ट हो जाता है पर floor. और अपने floor में इस साइड एक रास्ता मिल जाता है और एक इस साइड रास्ता मिल जाता है उस जगह जाने के लिए, जो बस आज के हमारे इस apartment में मिलने वाला है।
जो। सो
ये हो जाता है आज का हमारा जबरदस्त two B H K plus study apartment जबरदस्त एडवांटेज के साथ जो बस इसके साथ मिलता है।
एक
तो फटाफट पहले अपने apartment को एक्सप्लोर कर लेते हैं।
तो
और हाँ, apartment एक्सप्लोर करने से पहले ही मैं आपको बता देता हूँ, फिलहाल इसे रेंट आउट किया गया है ओनर की साइड से, जहाँ पर टेनेंट साढ़े पंद्रह हजार रुपए पर मंथ रेंट पे कर रहे हैं। Apartment आपको सेमी फर्निश कंडीशन में मिलने वाला है। ऑल राइट, तो जैसे ही आप एंट्री करते हैं यहाँ पे आ जाता है हमारा एक स्पेशियस लिविंग एरिया। अपने इस लिविंग एरिया के डायमेंशन की बात करें, दस बाय साढ़े सत्रह का डायमेंशन हो जाता है इसका। एक बढ़िया सा डाइनिंग और ड्राइंग एरिया बन जाएगा। इस साइड हमारा लॉबी एरिया जाता है apartment का, which is entrance lobby of this apartment. यहाँ पे हमारे apartment का Study Room आ जाता है। अपने Study Room के एंट्रेंस पे एक वुडन गेट देखने को मिल जाता है, फटाफट इसे देख लेते हैं। यहाँ पे आपको एक आइडल Study Room का size मिल जाता है। डायमेंशन अपने रूम का साढ़े आठ बाय छह का हो जाता है। रूम में बढ़िया वेंटिलेशन और सनलाइट के लिए यहाँ पे आपको एक बड़ा सा विंडो का प्रोविजन भी मिल जाता है। ऑल राइट, तो ये हमारे apartment का Study Room हो जाता है, छोटा सा प्यारा सा। और सामने लिविंग एरिया का पोर्शन अपना ड्राइंग एरिया का पोर्शन बन जाएगा। बढ़िया से सोफा सेट लगाइए और इस साइड अपना डाइनिंग एरिया का पोर्शन बन जाएगा। फोर सीटर डाइनिंग आराम से आ जाएगा। ऑल राइट, मूविंग फर्दर यहाँ पे हमारे apartment का बड़ा सा स्पेशियस एल शेप का किचन आ जाता है। तो अपने किचन की शेप की बात करें, आप देख सकते हैं एल शेप का किचन हो जाता है हमारा। इसमें आपको ओनर की साइड से बढ़िया वुडन का काम करा हुआ मिल जाता है। और अपने किचन में वेंटिलेशन और सनलाइट के लिए यहाँ पे बड़ा सा विंडो का प्रोविजन मिल जाता है। फटाफट आपको कुछ कैबिनेट्स खोल के दिखा देता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कितना स्मूथली फंक्शन कर रहे हैं। तो स्पेस देख सकते हैं आप, किचन के अंदर आपको एनफ स्पेस मिल जाता है, काफी स्मूथली फंक्शन कर रहे हैं अपने कैबिनेट्स भी। ऑल राइट, और आईजीएल कनेक्शन की बात करें तो ये रहा अपना आईजीएल कनेक्शन। आईजीएल कनेक्शन भी मिल जाता है। और अपने किचन का डायमेंशन छह बाय सात का हो जाता है। लिविंग एरिया में वेंटिलेशन और सनलाइट के लिए यहाँ पे बड़ा सा आपको स्लाइडिंग डोर मिल जाता है, जो कि हमें कनेक्ट करता है हमारी बड़ी सी बालकनी से।
है
तो ओनर ने बालकनी को पूरा कवर कर रखा है, आप देख सकते हैं ग्रिल्स एक्सटेंड कर रखा है ऊपर की साइड, और ऊपर की साइड ये शीट्स लगा रखी है ग्रीन कलर की। इस साइड आप ग्रिल्स देख सकते हैं जो एक्सटेंड करा के लगाए गए ओनर की साइड से।
और
तो हमारे लिविंग एरिया की बालकनी काफी बड़ी हो जाती है, आप देख सकते हैं, अंडरवियर को नहीं। और हाँ, अपने floor की बात करें, floor तो आपको पता चल ही गया होगा, इसमें कुछ नई बात नहीं है। floor अपना Ground floor हो जाता है, मतलब आपको लिफ्ट की भी जरूरत नहीं पड़ने वाली। floor अपना मोस्ट डिमांडिंग हो जाता है। इस साइड अपने apartment का कॉमन वॉशरूम आ जाता है। इसके एंट्रेंस पे आपको एक वुडन गेट देखने को मिल जाता है। वॉशरूम सारे सैनिटरी फिटिंग के साथ आता है। साढ़े छह बाय छह का इसका डायमेंशन हो जाता है। और यही वॉशरूम कॉमन हो जाता है हमारे apartment के फर्स्ट रूम से। So this is our first room of this apartment. So जैसा कि ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है, फिलहाल इसमें टेनेंट रह रहे हैं, that's why आपको सामान इसमें कुछ ऐसा दिख रहा है। इस रूम के डायमेंशन की बात करें, दस बाई ग्यारह का डायमेंशन हो जाता है। रूम में आपको एक बड़ा मैसिव कबर्ड मिल जाता है और वेंटिलेशन और सनलाइट के लिए वहाँ पे आपको एक बड़ा सा विंडो का प्रोविजन मिल जाता है। एज डिस्कस्ड अर्लियर, अपने रूम के साथ अटैच अपना कॉमन वॉशरूम मिल जाता है। ऑल राइट, मूविंग फर्दर, यहाँ हमारे रूम के साथ अटैच एक बड़ी सी बालकनी भी मिलने वाली है आपको। एक बार आपको बालकनी दिखा देता हूँ।
सो आप समझ ही होंगे ये बालकनी हमारे लिविंग एरिया की बालकनी हो जाती है जो कि कॉमन हो जाती है हमारे फर्स्ट रूम से। ऑल राइट, तो ये हमारी बालकनी हो जाती है, ये हमारा विंडो हो जाता है। विंडो से आप एक बार व्यू देख लीजिए। और हाँ, अपने इस अपार्टमेंट के साथ एक जबरदस्त एडवांटेज मिलता है जो कि बस इसके साथ मिलता है, वो भी जल्दी देखते हैं। लेकिन उससे पहले अपने अपार्टमेंट के सेकंड बेडरूम को देख लेते हैं। तो ये हमारे अपार्टमेंट का सेकंड बेडरूम हो जाता है एंड बेसिकली हमारे अपार्टमेंट का मास्टर बेडरूम भी हो जाता है एक बढ़िया वॉलपेपर के साथ। इसका डायमेंशन बारह बाई ग्यारह का हो जाता है, काफी बढ़िया साइज मिल जाता है। और हमारे इस रूम के साथ अटैच एक बड़ा सा वॉशरूम भी मिल जाता है। तो वॉशरूम में सारी सैनिटरी फिटिंग आपको कंप्लीट मिल रही है। इसका डायमेंशन पांच बाय सात का हो जाता है। वेंटिलेशन के लिए विंडो का प्रोविजन मिल जाता है और साथ में ही गीजर भी मिल जाता है। और साथ में हमारे रूम के वेंटिलेशन और सनलाइट के लिए यहाँ पे बड़ा सा बालकनी मिलने वाला है आपको। और बालकनी में आप ग्लास डोर देख सकते हैं, लेकिन उससे पहले ये दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे मिल जाता है आपको एक मैसिव वुडन का कबर्ड, बिल्कुल ही बेहतरीन कंडीशन में।
यहाँ
Now moving forward अपने बालकनी को देख लेते हैं। बालकनी हमारा फाइव फीट वाइड बालकनी हो जाती है जो कि फुली Covered है। ग्रिल्स को आप देख सकते हैं, सेफ्टी प्रोविजन के लिए ऊपर कवर किया गया है, ग्रिल्स को ऊपर की साइड तक एक्सटेंड किया गया है। और अपने अपार्टमेंट की सारी बालकनी के अंदर आपको नेट लगा हुआ मिल जाता है।
और
अच्छा, तो मैं बहुत देर से एडवांटेज बोल रहा था, फाइनली एडवांटेज की बात कर लेते हैं।
तो
तो सामने से जो वो स्पेस है वहां से लेके यहाँ तक अपने अपार्टमेंट के साथ आपको एक्स्ट्रा लॉन एरिया मिल जाता है जो कि बस इस अपार्टमेंट के साथ मिलने वाला है। सामने आप दूसरा एक अपार्टमेंट देख सकते हैं, सारे Ground फ्लोर के साथ ये बेनिफिट मिलने वाला है आपको। उन्होंने अपने लॉन एरिया में जाने के लिए गेट भी बना रखा है अपनी बालकनी के अंदर। उनका लॉन एरिया आप देख सकते हैं, उन्होंने पूरा कवर कर रखा है यहाँ से लेके यहाँ तक। ऑल राइट, तो एक बार एक्चुअली देख लेते हैं। ऑल राइट, तो ये रहा हमारा अपार्टमेंट और ये रहा वो गेट जहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं अपना लॉन एरिया। इसे आप ओपन करेंगे और उस साइड अपने लॉन एरिया में पहुंच जाएंगे। ये इस अपार्टमेंट का हो जाता है, अपने अपार्टमेंट का ये वाला हो जाता है। तो करते हैं इसे ओपन और चलते हैं अपने अपार्टमेंट के लॉन एरिया में।
तो
और साथ में आपको ये भी दिखाऊंगा कि आप इस स्पेस को कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं, काफी लोगों ने कर भी रखा है। तो फाइनली हम अपने टावर के बाहर आ चुके हैं। ये रहा ग्रीन एरिया और ये रहा अपना अपार्टमेंट और ये रहा इनका लॉन एरिया। यहाँ से लेके और ये यहाँ तक जाता है, 450 प्लस स्क्वायर फीट एरिया हो जाता है। ये बेनिफिट आपको किसी के साथ नहीं मिलने वाला, बस Ground फ्लोर के अपार्टमेंट के साथ मिलने वाला है।
ये
और अपने अपार्टमेंट के एरिया की बात करें, 1090 स्क्वायर फीट हो जाता है, प्लस ये आपको 450 प्लस स्क्वायर फीट का लॉन एरिया मिल जाता है। ये लॉन एरिया तो इनका हो जाता है, अपना लॉन एरिया ये वाला हो जाता है।
ये
मतलब अपना अपार्टमेंट ऑलमोस्ट साढ़े पंद्रह सौ स्क्वायर फीट का हो जाता है। उस साइड अपना अपार्टमेंट हो जाता है। एक बार आपको एक्चुअल लॉन एरिया कैसे यूटिलाइज करते हैं वो दिखा देता हूँ। और हाँ, ये अपने अपार्टमेंट के डॉक्यूमेंट पे मेंशन है। सामने आप इनका अपार्टमेंट देख सकते हैं, काफी बेहतरीन लॉन एरिया बना रखा है, काफी प्यारा सा, पूरी बाउंड्री को प्यारा सा कवर कर रखा है, काफी प्यारे प्यारे ट्रीज एंड प्लांट्स लगा रखे हैं। आप भी चाहे तो कुछ ऐसा ही यूटिलाइज कर सकते हैं या फिर आप अपने अकॉर्डिंग यूटिलाइज कर सकते हैं। अपने फ्लैट का size 1090 स्क्वायर फीट हो जाता है और अपने लॉन एरिया का size 450 square feet plus हो जाता है। तो जैसे ये लॉन है वैसे अपने लॉन को मिला दे तो साढ़े पंद्रह सौ स्क्वायर फीट का अपार्टमेंट हो जाता है अपना। ऑल राइट, तो इस वीडियो में हमने अपनी society को देख लिया, अपने अपार्टमेंट को देख लिया, अपने अपार्टमेंट के ए टू जेड एडवांटेजेस को देख लिया, उसका कंडीशन, उसका layout, सब कुछ देख लिया। तो अब बात करते हैं अपने अपार्टमेंट के डिमांड की। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, अगर नहीं लगी हो तो डिसलाइक जरूर करिएगा।
तो अब बात करते हैं अपने इस प्यारे से apartment की डिमांड की। इसका डिमांड हो जाता है बस सिक्सटी लैक्स। अगर इंटरेस्टेड हैं तो डीएम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे या फिर हमें मेल कर सकते हैं। नमस्कार।